ओके क्लास, आज हम लोग देखते हैं example of Trematoda, example of Trematoda. Trematoda का एक मेंबर है फैसियोला, ठीक है, फैसियोला, इसी को लीवर फ्लूक भी बोला जाता है, ठीक है। इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। कुछ जनरल कैरेक्टर्स हम अगर देखें तो ये कॉमन इंडो पैरासाइट है लार्जर बाइल डक्ट की, ठीक है। जनरली ये पाया जाता है शिप्स में, लेकिन दूसरे मैमल भी इसके प्राइमरी होस्ट हो सकते हैं, जैसे कैटल्स हैं, पिग है, डॉग है, रैबिट है, ह्यूमंस एक्सेट्रा, ठीक है। तो ये भी इन्फेक्टेड हो सकते हैं इस पैरासाइट से। अगर हम देखें इसके लाइफ साइकिल को तो ये डाइजेनेटिक एंडोपैरासाइट होता है, ठीक है। अब डाइजेनेटिक है तो इसके दो होस्ट होंगे। जो प्राइमरी होस्ट होता है वो कोई मैमल होता है, ठीक है। यहाँ जो केस हम देख रहे हैं फैसियोला हिपैटिका का, वो जनरली शिप में पाया जाता है, ठीक है। सेकेंडरी होस्ट जो होगा, सेकेंडरी होस्ट वो स्नेल होता है, और लिमनिया जो स्नेल्स हैं वो होते हैं फ्रेश वाटर स्नेल, ठीक है। तो जो सेकेंडरी होस्ट है वो स्नेल है, हम उसको बोल दें लिमनिया, फ्रेश वाटर स्नेल होता है लिमनिया, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे देखेंगे कि शिप के अंदर, ठीक है, इनका पॉपुलेशन बढ़ते बढ़ते जो लीवर में या लीवर के डक्ट में प्रेजेंट रहेंगे और पॉपुलेशन बढ़ते बढ़ते कभी-कभी क्या होता है कि 200 से ज़्यादा हो जाते हैं एडल्ट फ्लूक्स। अब जब 200 से ज़्यादा एडल्ट फ्लूक्स हो जाएंगे तो वो क्या करते हैं, सीज कर देते हैं लीवर को। लीवर के जो डक्ट्स होते हैं उनको ब्लॉक करेंगे तो क्या होगा कि जब बाइल का मूवमेंट नहीं हो पाएगा तो फिर रॉटिंग शुरू हो जाएगी और उस कंडीशन को बोला जाता है लीवर रॉट, ठीक है। तो ये हम कह सकते हैं that seizes the liver called as liver rot, ठीक है। ये कंडीशन जो होता है लीवर रॉट का, ये फैटाल भी हो सकता है, ठीक है। मैं ये कहूँ कि ऑफन फैटाल ही होता है, ठीक है। अब इसके बाद हम देखते हैं इसके बॉडी को क्यूटिकुलराइज्ड होगा, ठीक है। अच्छा, क्यूटिकुलराइज्ड बॉडी कहने का मतलब ये हुआ कि जो भी इंडोपैरासाइट फ्लैट वॉर्म्स हैं, अगर इंडोपैरासाइट है तो बॉडी के सरफेस पे क्यूटिकुलर, क्यूटिकुलर थिकनिंग इसलिए होता है ताकि वो जिस होस्ट के अंदर रिसाइड कर रहे हैं उसके एंजाइम से, उनके एसिड से बच सकें, ठीक है। तो बॉडी के अंदर के एंजाइम से बचने के लिए क्यूटिकुलराइज्ड होगा। सॉफ्ट है बॉडी, नियरली 1.5 टू 3 सेंटीमीटर का इसका लेंथ होता है, ठीक है। अब देखते हैं, अगर स्ट्रक्चर देखें तो ये मान लेते हैं माउथ है इसका, और माउथ के ऊपर लगा हुआ है ओरल सकर, ये हो गया ओरल सकर माउथ के पेरिफेरी में, ठीक है। ये लीफ लाइक इसकी बॉडी है, flat leaf like undivided body, ठीक है। ये नेफ्रिडियोपोर हो गया या एक्सक्रीटरी अपर्चर या एक्सक्रीटरी पोर हो गया इसका, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे ये हो गया नेफ्रिडियोपोर, ये हो गया जेनाइटल आर्ट्रियम। जो जेनाइटल आर्ट्रियम है ये मेल और फीमेल दोनों तरीके के रिप्रोडक्टिव डक्ट आकर के इसी जेनाइटल आर्ट्रियम में खुलते हैं। ये एनिमल जो होता है हर्माफ्रोडाइट होता है। अभी अगले डायग्राम में हम लोग देखेंगे कि कैसे है डक्ट ये, ठीक है। ये हो गया माउथ, ये हो गया ओरल सकर, ठीक है, और एक वेंट्रल सकर होता है जेनाइटल आर्ट्रियम के जस्ट नीचे, ठीक है। ये हो गया वेंट्रल सकर। इस वेंट्रल सकर को एसिटाबुलम भी बोला जाता है, जनरली एसिटाबुलम ही बोला जाता है, हम ऐसा कहें, ठीक है। तो ये हो गया एसिटाबुलम, ठीक है। तो ये हो गया एनिमल का स्ट्रक्चर। अब देखते हैं इसमें एनिमल जो है हर्माफ्रोडाइट है, हर्माफ्रोडाइट, इसमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन भी पॉसिबल है, ठीक है, लेकिन वो रेयर होता है और क्रॉस फर्टिलाइजेशन ही इसका रूल है। तो कोई पूछे कि फैसियोला में कैसा फर्टिलाइजेशन है तो हम बोल सकते हैं कि क्रॉस फर्टिलाइजेशन इसमें पाया जाता है, ठीक है।
कॉपुलेशन के थ्रू बाइल डक्ट में, ठीक है। तो जिस होस्ट के, प्राइमरी होस्ट के बाइल डक्ट में ही ये कॉपुलेशन करते हैं और क्रॉस फर्टिलाइजेशन करते हैं, ठीक है। फर्टिलाइजेशन इसका इंटरनल होता है, ठीक है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन हुआ। अब जैसे मान लो कि अगर स्ट्रक्चर देखते हैं, अ, इसके रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, तो ये मान लेते हैं ओरल सकर हो गया, माउथ हो गया, और ये लीफ लाइक बॉडी हो गई, flat leaf like body, flat leaf like body. अब इसमें देखते हैं, इसको बोलते हैं, ये ग्लैंड है जो जा करके एक जगह पे मिल जाती है और मिल करके इसी ग्लैंड से अटैच्ड इस एनिमल में हम ये कहें कि विटेलाइन ग्लैंड थी और इसी ग्लैंड से अटैच्ड ओवरी है, और ये ओवरी फर्दर यूटरस में ओपन हो रही है। आगे ये यूटरस हो गया और यूटरस जा करके खुलता है उसी जेनाइटल आर्ट्रियम में, ठीक है। तो ये हो गया जेनाइटल आर्ट्रियम का रीजन, जो ब्लू कलर है वो जेनाइटल आर्ट्रियम हो गया, ये विटेलाइन ग्लैंड हो गई। विटेलाइन ग्लैंड का काम क्या है, ये यॉक सिक्रीट करती है एग के लिए, ठीक है। ये ओवरी हो गई इस एनिमल की, ठीक है। ये जो एरिया है इसको हम यूट्रस बोल देते हैं, और इतना तो था फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, ठीक है। ये टेस्टिस है, ठीक है, और ये टेस्टिस मिल करके फर्दर बन जाता है सेमाइनल वेसिकल, और ये सेमाइनल वेसिकल फर्दर जा करके ओपन हो जाता है उसी जेनाइटल आर्ट्रियम में, ठीक है। तो ये जेनाइटल आर्ट्रियम, इधर ये सेमाइनल वेसिकल हो गया मान लो, ये टेस्टिस हो गया। इसलिए दोनों देख लेते हैं कि मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स एक ही एनिमल में प्रेजेंट हैं, तो इसीलिए हम इसको बोल देते हैं हर्माफ्रोडाइट, ठीक है। अब देखते हैं लाइफ साइकिल इसका। डाइजेनेटिक इंडोपैरासाइट है, लाइफ साइकिल का कुछ पोर्शन इसका शिप में पूरा हो रहा है और दूसरा पोर्शन एक्वेटिक लाइफ में स्नेल्स के अंदर पूरा हो रहा है। तो ये एक्वेटिक एरिया, ये शिप मान लेते हैं। शिप में से क्या हुआ कि शिप के फेसेस के साथ जो एक सेल के साथ एम्ब्रियो रिलीज होता है, ठीक है, मतलब एक सेल वाला एम्ब्रियो रिलीज कर दिया शिप ने फेसेस के साथ।
ठीक है, तो ये मान लेते हैं एक सेल कंटेनिंग एम्ब्रियो। अब एक सेल के अंदर ही क्या होता है कि एम्ब्रियो फर्दर ग्रो करके लार्वा बनता है, और वो जो एक सेल के अंदर ही रहेगा अभी भी मिरासीडियम लार्वा, तो ये मिरासीडियम लार्वा हो गया एक सेल के अंदर, ठीक है, एक सेल कंटेनिंग मिरासीडियम लार्वा। अब फिर जैसे एक सेल टूटता है तो मिरासीडियम बाहर आ जाता है, ठीक है, ये मिरासीडियम रिलीज हो गया, इसको बोलते हैं फ्री स्विमिंग मिरासीडियम। अब ये free swimming miracidium further water के अंदर, ये सपोज कर लो स्नेल का बॉडी है, स्नेल है ये, ठीक है, इसका पुल्मोनरी अपर्चर हुआ, ये स्नेल है। अब मिरासीडियम इसी पुल्मोनरी अपर्चर से एंटर करता है इसके बॉडी में, और कुछ जो लार्वल स्टेजेस हैं वो पूरा करता है स्नेल के बॉडी के अंदर, जैसे स्पोरोसिस्ट बनना, ठीक है। स्पोरोसिस्ट के बाद से एक रेडिया लार्वा, एक रेडियली रेडियल स्ट्रक्चर बनाता है जिसको रेडिया लार्वा बोलते हैं, तो रेडिया बना लिया, ठीक है। रेडिया के बाद से सरकारिया बनाता है, ठीक है, तो एक अगला लार्वल स्टेज हो गया सरकारिया लार्वा। ये सरकारिया लार्वा फर्दर इसकी बॉडी से बाहर आया और ये सरकारिया फिर फ्री स्विमिंग सरकारिया हो जाता है, ठीक है, फ्री स्विमिंग सरकारिया। अब यही फ्री स्विमिंग सरकारिया कहीं जो एक्वेटिक प्लांट्स हैं उनके लीफ पे जा करके अटैच हो जाता है, ठीक है, और इंसिस्टमेंट कर लेता है। मान लो कि ये लीफ है कोई एक्वेटिक प्लांट का, ठीक है, इस पे जा करके अटैच हुआ और इंसिस्टमेंट कर लिया, ठीक है, तो ये कह दें insisted metacercaria on water plant, ठीक है। अब इसी लीफ को अगर कोई यही इन्फेक्टेड लीफ को शिप ने ग्रेजिंग किया, ग्रेज कर लिया, ठीक है, तो शिप के बॉडी में ये चला गया, ठीक है। तो इस तरीके से लाइफ साइकिल इसकी पूरी हुई, ठीक है। तो ये याद रखना कि मिरासीडियम लार्वा है, स्पोरोसिस्ट है, रेडिया लार्वा है, सरकारिया लार्वा है और मेटासरकारिया लार्वा है, जिनमें जो शिप के लिए इन्फेक्टिव स्टेज है वो इंसिस्टेड मेटासरकारिया लार्वा है और स्नेल के लिए जो इन्फेक्टिव स्टेज है वो है miracidium, free swimming miracidium larva, ठीक है। बाकी की चीज़ें हम लोग अगले लेक्चर में देखते हैं। Thank you.